हेलो दोस्तों नमस्का सशिकाल एक बार फिर आपका स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है जिम्ही लाइफ दोस्तों लास्ट वीडियो में मैंने बताया था अपर बॉड़ी की स्टेचिंग कैसे करनी है एक्सेसे करके बताई थी उससे पहले 5-6 मिनट की मैंने एक डैफिनेशन आपको बताई थी कि स्टेचिंग के पैनिफिट कैसे होते हैं क्या पैनिकर्स मिलते हैं और इन्हें हर एक स्पोर्समें कर सकता है तो वीडियो लंबी हो गई और मेरे ख्याल वो डैफिनेशन तो किसी ने सुनी नहीं तो शायद वो स्टेचिंग एक एकसरचिंग कैसे करनी है वो आपको पताता हूं तो पहले आपने क्या करना है अपर बाडी में सबसे पहले उम्हेंसाड नेक श्टेचिंग करनी हैं मैं आपको दस-दस बार करके दिखाऊंगा आप इसको 20–30 यहिसज्ट कर सकते है तो पहले G G G G यह पैली एक्सेसाइब रोड़ी, सेकिंड यह पैली एक्सेसाइब रोड़ी, सेकिंड यह पैली एक्सेसाइब रोड़ी, सेकिंड कर दो बनाओ कर दो अग्याइ कर दो है कर दो कर दो नहीं आए नहीं गल आर नार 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 ना जाल नार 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 प्राव लाई नाव शी अचाले ओूओ यूपलाव शीड़ायर यूपलाव लूपलाव कर दो आटा हूं दो आट दो कि अज़ता रा दो कि अज़र कर दो कि अगशता है आजा शीदा देल तो ये दोस्तों बच्चों ये सभी के लिए चाहे पांसाल से लेकर सो साल की उमर का कोई भी परसन कोई भी स्पूर्समेन चाहे बड़ी बॉक्सिंग एथलीट जमनास्टिक पॉडी बिल्डिंग योगा और नॉर्मल परसन ये सभी केटागरी के हर इंसान बच्चा पूड़ा जवान हर कोई कर सकता है तो इसमें मैंने सिर्फ आपको पांच पांच छेशे रेपिटिशन करके दिखाए हैं आप 20 से 30 रेपिटिशन एक एक्सेसाइज के कर सकते हैं और बोलकर डीपली जो मैंने स्टेचिंग के बारे में समझाया है बताया है वो लास्ट वीडियो में है और कौन से लोग पेशेंट्स जिनको पेइन है सरवाइकल है वो कौन से एक्सेसाइज कर सकते हैं कौन से नहीं कर सकते हैं वो भी मैंने लास्ट वीडियो में बताया है त तो अगर आपको यह information, exercises, stretching exercises आपको अच्छी लगी तो बच्चों से हर किसी से share करें, चैनल को subscribe करें, like करें, फिर मिलेंगे नई वीडियो नई exercise के साथ.